क्योंकि SSC GD 2024 की जो भरती अभी 5 सितंबर को रिलीज होने वाली है उसका examination मिड जनवरी में होने की संभावना है Hello everyone, SSC GD 2024 की भरती को लेकर स्टुडेंट को काफी सारे doubt थे कली एक notice आया था जिसमें आपके physical के regarding बहुत सारे information दी थी जिसके बारे में one by one में चर्चा करूँगी सबसे पहले में आपको बता देते हूं कि आपका physical कप कंटेक्ट करवाने की chances है कि आपके RFID system इस साल लागू होगा उसके साथ यसाथ बहुत बड़ा से फिर से विकेंसी आने वाली है जिसका examination लगबग जनवरी के मिट तक आपको देखने को मिलेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मापको बता देती हूं कि आपके physical examination कप कंटेक्ट करवाई जाएंगे देखे अफिशल यह सारी चीज़े अभी तक clear नहीं हो पाई है बट कल जो circular हो रहा था notice उसके according में आपको बता देती हूं लगबग 105 सेंटर आपके अलोट किये गए हैं इसमें आपके physical की डेट 23 सितमबर से लेकर 8 नवंबर के बीच में बताई जा रही हैं जिसमें कि पहले एक संक्या बढ़कर 130 से 140 हो जाएगी इसे में आपका बताया गया है कि 105 सेंटर में इन सारे केंडिडेट का physical examination होगा उसकी साथ ही साथ document verification होगा और medical verification होगा कैसी चारे चीजे एक साथ एक ही दिन होगी तो ऐसा possible नहीं है पहले दिन आपका physical examination होगा second से third day तक आपका document and medical verification होगा तो लगबग 2 से 3 दिन इस पूरे process को complete होने में लग जाएगा उसके साथ ही साथ मैं बता देती हूँ और इस time पर मैं अगर बता देती हूँ तो question को attempt करने का सबसे बढ़िया फंड़ा है कि आप PYQ पर ज्यादा फोकस देगे क्योंकि आपकी examination में लगबग 80% PYQ based होता है 20-30% ही आपका कहीं नए question आपको देखने को मिलते हैं तो ज्यादा से ज्यादा focus PYQ पर दीजी PYQ के लिए आप बहुत सी books का use कर सकते हैं आप application का भी use कर सकते हैं अगर आप मेर से suggestion लेना चाहे तो फिलाल आप prep application से अपनी preparation को मजबूत कर सकते हैं इस application में मैं आपको बता इसमें maximum discount मिलता है आप इसमें दिए के coupon code की सहाइता से आप maximum discount ले सकते हैं और अपनी तयारी को मजबूत कर सकते हैं तूसरा आपका यह डाउट था कि मैं क्या इसमें RFID system लागू होगा तो जैसा कि मैंने आप सभी को पहले ही बताया था इतनी बड़ी भरती में इतने सारे केंडिडेट के लिए एक साथ RFID system लागू करना एक हर्कूलन टास्क है और बार बार आपका tender भी इसमें change हो रहा था कहीं ना कहीं हम कहें तो tender से भी यह सारे चीज़े fix नहीं की जा सक रही थी बीच में आपको बताया था कि हम 5 center में RFID system लागू करेंगे पर ऐसा नहीं हो सक आपका examination road पर हो सकता है हो सकता है ground पर भी हो जाए पर RFID system इसमें नहीं लागू किया जाएगा थर्ड आपका doubt था कि मैम हमारा final result कब तक declare हो सकता है तो देखें आपकी physical के 10 दिन के बाद तक लगबग आपका result आने के chances है कि 22 November से 7 December के बीच में आपका result आ जाए और December के ending तक ही आपको joining देने का process complete कर लिया जाएगा क्योंकि SSC GD 2024 की जो भड़ती अभी 5 सितंबर को release होने वाली है उसका examination मिड जनवरी में होने की संभावना है अभी के लिए मैं आपको बता रहती हूँ आपके physical examination के लिए बहुत कम दिन बचे में है और इन दिनों को आपको धैसा ही तरीके से utilize करना है बहुत सारे candidate ऐसे कह कि इस साल पतानी SSC GD का physical होगा भी या नहीं होगा अभी के लिए मैं आपको बता रहती हूँ आपके physical में इससे जाड़ा कोई डिले नहीं होगा बहुत ही कम दिन आपके पास में 6 है जैसा कि आप सभी जानते हैं आपकी examination January February में conduct करवाई जाएगी बहुत मुश्किल से एस्टेक SSC GD result बहुत वाइरल हुआ उसके बाद में कैसे जैसे करके आपका result आया result के 2-5 महीने बाद में अब कहीं जाकर यह चीज सामने आई है कि आपका physical conduct करवाय जाएगा उसकी भी date यहां पर लगबग announce हो ही गई है आपको बता देते हूँ डिपार्टमेंट इसमें हो चुका है अब बिल्कुल भी डिले नहीं होगा बिल्कुल इस मैं बात करती हूँ 2020 के अंडिंग तक आपका सारा प्रोसेस कंप्लीट करवा लिया जाएगा डिसंबर में आपको जोइनिंग दे ही दी जाएगी क्योंकि आने वाली भरती का एक्जामनिशन जन्वर कर दीजेगा अपने एक्जाम दे रखा है तो कहीना के आपको इस चीज का नॉलेज है उसके साथ ही साथ अब आपके पास में एक्जामनिशन में वन बाई एट नेगटिव मार्गिंग है तो यह कहीना कहीन आपके लिए प्लस पॉइंट भी है कि आप मैक्सिमम आप अपन आपनेशन को लेकर जिते भी डाउट थे वो सारे दूर हुए अगर कोई डाउट रह जाता है जो इस वीडियो में शामिल नहीं है तो कमेंट सक्षिन में जरूर बताएगा बाकी मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद